Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे टमाटर के स्पेशल पराठे, जिसे आप किसी भी स्पेशल डे के लिए भी बना सकते हैं और स्वाद इनका बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो जब भी आपको कुछ अच्छा खाने का मन करे तो टमाटर के इस पराठे को ट्राई कर सकते हैं। तो टमाटर के पराठे को बनाने के लिए मैंने लिए हैं मीडियम साइज़ के चार टमाटर, जो बहुत ही ज़्यादा पके हुए हैं। तो जब भी आप पराठे बनाएं तो पके टमाटर का ही इस्तेमाल करें। तो इन टमाटर को सबसे पहले हम कट करेंगे और इसको भरेंगे मिक्सर जार में। इसके साथ कुछ मसाले भी लेंगे, तो जिसमें मैंने लिया है एक चम्मच के लगभग जीरा, थोड़ी सी हरी मिर्ची ली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। एक चम्मच लिया है मैंने धनिया पाउडर और स्वाद के अनुसार लिया है नमक, सामान्यतः आधा चम्मच ले सकते हैं। तो जार का ढक्कन बंद करेंगे और टमाटर के महीन पेस्ट बना करके तैयार करेंगे। तो लीजिए, टमाटर का बहुत ही बेहतरीन पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे किसी भी मिक्सिंग बाउल में, जिसमें हमें आटा भी गूंदना है। तो पेस्ट ट्रांसफ़र हो गया है। इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी कटी हुई धनिया की पत्तियाँ और थोड़ा-थोड़ा करके गेहूं का आटा डालेंगे। इतने पेस्ट से जितना आटा गुन जाता है उतना ही आटा इसमें डालेंगे। अगर टमाटर के पेस्ट से और अच्छा कलर चाहिए तो एक आध टुकड़ा इसमें हम चुकंदर का भी डाल सकते हैं, जिसे हम बीट रूट कहते हैं। अगर आपको बहुत ही सॉफ्ट पराठा खाना पसंद है तो एक से डेढ़ चम्मच इसमें तेल भी डाल सकते हैं, या तो आटा गूंथते समय भी हाथों में तेल लगा करके गूंथ सकते हैं। तो आटे को मैंने इकट्ठा कर लिया है। अब हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और आटे को सॉफ्ट गूंधेंगे। अगर आपके पास पराठे बनाने में टाइम हो तो आप आटे को गूंदने के बाद में 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट भी करने दे सकते हैं, और अगर टाइम नहीं है तो आप इसे तुरंत से बनाना स्टार्ट भी कर सकते हैं। तो लीजिए, आटा तैयार है। तो अब हम आटे का छोटा-छोटा टुकड़ा निकालेंगे, जितना बड़ा पराठा बनाना हो और उतना बड़ा ही हम पेड़ा बना करके तैयार करेंगे। तो अगर आप चाहें तो चकले की मदद भी ले सकते हैं, नहीं तो हाथों से भी इस तरह से पेड़े बना सकते हैं। तो दो पेड़े बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम सूखा आटा लगाएंगे और पेड़े को थोड़ा सा इस तरह से बड़ा करेंगे। इसके बाद इसके हम पराठे बनाएंगे। तो बेलन से बेल करके हम रोटी को बड़ा करेंगे। अगर आपको गोल शेप पसंद है तो आप इसी शेप में पराठे सेक सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा चौकोर शेप दे रही हूँ, तो बीच में इस तरह से थोड़ा सा तेल लगा देंगे। इससे क्या होगा कि पराठे अच्छे से फूलेंगे। तो चौकोर शेप देने के लिए पहले हम साइड से इस तरह से मोड़ लेंगे और उसके बाद दूसरे साइड से भी मोड़ेंगे, फिर ऊपर और नीचे दोनों साइड से मोड़ करके इसको चौकोर शेप देंगे। या आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से पराठे बनाना चाहते हैं, तो उस तरह से आप चौकोर या गोल बना सकते हैं। तो थोड़ा सा हम सूखा आटा लगाएंगे और इसके पराठे इस तरह से बेल करके बड़ा कर लेंगे।
तो इस तरह से लीजिए, एक पराठा बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से हम दूसरे और बाकी के जो पराठे हैं उसको भी बेल लेंगे। तो एक एक पराठे को हम बनाते जाएँगे और दूसरा पराठा हम बेल करके तैयार कर लेंगे। तो मैंने लिया है नॉन स्टिक तवा। आप चाहे तो कोई भी लोहे का या नॉन स्टिक तवा ले सकते हैं और मीडियम टू हाई फ्लेम पर पराठे को सेकेंगे। तो एक तरफ़ से अच्छे से सिक जाने के बाद दूसरी तरफ़ पलटा देंगे और उस पर तेल लगा करके दूसरी तरफ़ भी पलट देंगे और दूसरी तरफ़ से भी अच्छे से सेक लेंगे। इस पराठे को आप धनिया मिर्च की चटनी के साथ या तो टमाटर के चटनी के साथ भी गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं या तो बच्चों के लंच के लिए भी इस पराठे को दे सकते हैं। तो फूले फूले बहुत ही सॉफ्ट पराठे बन कर के हो गए हैं तैयार। तो मैंने एक पराठे को इस तरह से सेक लिया है, बाकी के बचे हुए दूसरे और तीसरे पराठे को भी इसी तरह से सेक लेंगे। तो देखिए हम आपको दिखा रहे हैं इस पराठे का कलर भी कितना अच्छा आया है और बहुत ही अच्छे से सेक करके तैयार भी हो गया है। तो इसी तरह से दूसरा पराठा भी सेक करके तैयार कर लेंगे। तो पराठों के साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ रेसिपी पिटारा चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के घंटे को क्लिक कर आल बटन को प्रेस करें, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो आपके साथ शेयर करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही में अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो अपने फैमिली मेम्बर्स, अपने फ्रेंड ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। आप इस पराठे को अपने घर में कब बना रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो लीजिए दूसरा पराठा भी बहुत ही अच्छे से सिककर हो गया है तैयार। अगर आपको रायता खाना पसंद है तो इस पराठे को रायते के साथ भी खा सकते हैं। मैंने इसे सर्व करने के लिए रखा है धनिए की हरी चटनी के साथ, जिससे इसका स्वाद बहुत ही अमेजिंग होता है। तो आप भी बनाइए, खाइए, मस्त रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।